अनन्या पांडे की फिल्म, अनन्या पांडे की फिल्म यहाँ पे हाईलाइट क्यों किया मैंने, तो सबसे पहली बात तो मुझे याद है भाई, ये जो हीरो है ये चतुर्वेदी, ये एक टाइम पे बहुत बोल रहा था कि भाई स्ट्रगल ये होता है वो होता है। मैं पहले भी उस टाइम पे बोला था कि ये बॉलीवुड का एक पॉलिटिकल एक स्टंट है जो जानबूझ के इसके प्रति सिंपैथी क्रिएट करना चाहता है और ये बंदा अनन्या पांडे को टॉन्ट मार रहा है। अनन्या की साइड लेने को मुझे कोई एक परसेंट भी इंटरेस्ट नहीं, लेकिन यहाँ पे बात करना ज़रूरी है इस बंदे के बारे में। ये दोगला इंसान अगर सच में इतना क्या बोलते हैं सेल्फ लव है इसको, सेल्फ रिस्पेक्ट जो बोला जाता है कि इसको अगर होता तो ये अगर इसको इतना इशू होता नेपोटिज्म से, स्ट्रगल से, तो ये तो अनन्या के साथ बात मतलब काम ही नहीं करता ना। इसने जो टॉन्ट मारा था उसको, उसके बाद तो तुरंत इस आदमी ने दो फिल्में की उसके साथ। गहराइयाँ भूल गए क्या? गहराई में गहराइयाँ कुछ थी ना वो दीपिका वाली फिल्म, उसमें भी ये था और इस फिल्म में भी ये है। कहने का मतलब ये है कि वो एक बॉलीवुड का पॉलिटिकल एक एक डर्टी स्टंट था, सिर्फ बेवजह का कि मैं कितना अच्छा हूँ, बॉलीवुड कितना स्ट्रगल वगैरह, मतलब उसको बस ये करना था, नीचे दिखाना था या फिर अपने आप को बहुत अच्छा लोगों के नज़र में इसको लाना था। दूसरी बात, वो रण रणवीर सिंह दीपिका वाला एंगल, वो कॉफ़ी विद करण, मतलब जैसे कि भाई पता नहीं रणवीर सिंह को वो दीपिका कैसी है, बस वो एक्सप्रेशन दे रहा है, लोग बोल रहे हैं अरे भाई धोखा दिया धोखा दिया। भाई ये एक पब्लिसिटी स्टंट है बॉलीवुड का, ऐसों में मत फंसीए। और इसमें कितना सेल्फ रिस्पेक्ट है इस चतुर्वेदी में मैंने देख लिया। अगर ये सच में इतना ही इसको सेल्फ रिस्पेक्ट रहता, स्ट्रगल भाई तुम लोगों का ये रहता है, हमारा स्ट्रगल वो रहता है, अगर ये ऐसा रहता तो ये सच में उसके साथ काम ही नहीं करता। रही बात इस फिल्म की, मुझे लगता है कि जो इंटरेस्टिंग स्टोरी मैंने, जो रियलिटी इस आदमी के कैरेक्टर के बारे में बताई, उससे तो ये घटिया ही स्टोरी है इस फिल्म की। जी हाँ दोस्तों, ये फिल्म में कुछ होप भी नहीं कर सकते आप। मतलब मुझे याद है ट्रेलर के वक्त मैंने इसके बारे में ऑलरेडी स्टोरी के बारे में बात करी थी, और इसी की ऐसे ही टाइप का एक उल्टा फुल्टा, मराठी में बोलते हैं वैसे, एक ऐसे ही टाइप का इसका प्लॉट है जिसमें कोई भी सर पैर सर पैर नहीं है। अच्छी बात है कि ये ओ टी टी पे आई है, पर सीरियसली अगर नेटफ्लिक्स वाले जो बोलते हैं ना कि हमारे व्यूअर्स कम हो रहे नेटफ्लिक्स, तो भाई अगर आप ऐसी फिल्में लोगे ना तो वो दिन दूर नहीं कि तुम्हारे सब्सक्राइबर्स जो है या फिर व्यूअर्स जो है वो कम नहीं बल्कि ना के बराबर रहेंगे। तो आपने भी ये सोचना चाहिए कि आप इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है, हाँ पता है आपने वो इससे भी लीजेंडरी मूवी लाई थी ना, वो कौन सी, the Archies, हाँ, अगर मैं कंपेयर करूँ तो ये मूवी बेटर है थोड़ी, हाँ <laughs> अगर कट टू कट कंपेयर करनी है तो। पर नेटफ्लिक्स ने बचना चाहिए। पता नहीं भाई कौन सा कौन खेल रहा है तुम लोगों के साथ ये बहुत बड़ा गेम कि भारत से निकलवाने की तैयारी चल रही है तुम्हारी। ऐसे फिल्मों को भाई एक्सेप्ट करोगे तो ये मुश्किल हो जाएगी। इस फिल्म को मैं ज़ीरो रेटिंग दूंगा मेरे भाई, क्योंकि इसमें एंटरटेनमेंट के भाई पहली बात, आप हॉलीडे बर्बाद करना चाहते हो क्या अपना? मतलब क्यों, आपको कौन सा दुश्मनी है भाई इन लोगों से, पब्लिक से, कि लोग देखो भाई नेटफ्लिक्स का जिनके पास ये होगा वो देखेंगे ही ना यार ये फिल्म। और प्रेज तो देख लो, मैं जो देख पा रहा था, स्क्रीनिंग हुई इसकी शायद पहले ही, तो उस फिल्म को जैसे इन लोगों ने बड़ा चढ़ा के बताया था, इस फिल्म को भी बड़ा चढ़ा के बताया है। और and one thing is sure कि एक्टिंग के बारे में इस फिल्म में बात, और वो कल्कि, अरे भाई आई मीन अनन्या पांडे भी लीजेंड लगती है उसके सामने भाई। एक्टिंग नहीं यार, देखो यार इतना एनर्जी नहीं है कि एक्टिंग एक्टिंग के बारे में, इनके बारे में हम जज करें, इनके बारे में बात करें, इस स्टोरी के भी बारे में बात करें। सीरियसली बोल रहा हूँ, मूड अगर अच्छा रखना है दूर रहो इस मूवी से। और ये लालच में मत पड़ो कि यार मेरे पास सब्सक्रिप्शन है मैं देख लेता हूँ। तो फिर एक सजेशन है मेरा, सब्सक्रिप्शन है, देखने का मन किए करेगा ना तो ऐसे वक्त पे देख लो कि बहुत ज़्यादा ही खुश हो आप, बहुत ज़्यादा ही शायद, क्योंकि इस मूवी से आप, आपका दिमाग बाद में ख़राब हो जाएगा। तो वो जो बहुत ऑलरेडी खुश होने वाले हो ना आप, होंगे ऑलरेडी, तो भाई शायद आपका दिमाग थोड़ा कम खुश हो जाए, मतलब थोड़ा कम दुखी हो, ये मुझे लगता है भाई। ख्याल रखो भाई अपना, भाई ऑनेस्टली स्पीकिंग ख्याल रखो यार अपना, मुझे भी अपना ख्याल रखना पड़ेगा आफ्टर दिस मूवी।